हेई गाईज वास्टाप तो स्वागा थे आपका एक नए वीडियो में और वीडियो का टाइटल तो पड़ी लिया होगा आपने और आप बहुत एक्साइटेड भी होंगे वीडियो देखने के लिए सिंगल लांडे तो खास करके कुछ जादा ही एक्साइटेड होंगे तो वीडियो देखिए एंजॉय कीजिए लेकिन बाद में मैं कुछ टिप्स और एडवाइस दूंगा वो भी सुनिएगा जरूर लेना और ने लेना वो आपके उपर है लेकिन सुनिएगा जरूर तो चलि आपके जादा है लेकी वीडियो आपके ब वो नांगेश पु सार आप्षा जापके लेक्ड़िक्टा सब्सके इक के एक क्यों प्र एंड प्र एंड बहुड़ग्ना चैक प्र एंड रोड़ियो घ को राद बादारे ले घर शाम इडिए लेक्ट आट लेक्ड़वा यहे की ची की की मुझे की की आ το सही चान ची का सुना सप्सटार है kind Ну, и вообще, более внимательный, романтика, Болливуд и всё такое. Чем твоё воспитание в России отличается от воспитания детей в Индии? Ну, на самом деле, я стараюсь воспитывать детей точно так же, как бы я их воспитывала в России. То есть, допустим, если бы мы жили в России, ребёнок бы был более агрессивный. То есть, там очень большая конкуренция, там дети попадают в такие жестокие условия, когда, ну, если, допустим, в новый коллектив, то его будут, естественно, оторгать, проверять и всё такое. То есть, здесь более доброжелательные, нету такой агрессии, дисциплина, он не знает плохих слов, он не дерётся. То есть, я могу сказать, что здесь дети растут в более доброжелательной обстановке, более позитивно. Ну, мне здесь больше нравится. Спасибо за ответ, Надя. Разно комсто. Тоже рада. До свидания. Все хорошо. До свидания. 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 कराया एज फियॉंसे और फिर लेना का वीशा एक्सपैर हो गया और लेना को लोटना पड़ा और लेना से पूछा कि तुम कब आ रही हो वापस इंडिया में तो लेना ने कहा कि देखो मेरे सारे पैसे तो खतम हो गए इस इंडिया ट्रिप से लड़का एक्चली कुछ खास क मैंने काम कर लूँ तो मेरा फ्लाइट फियर मेरे पास आ जाएगा और फिर मैं वापस आ जाओंगा इंडिया में और अगर तुम चाहते हो कि मैं जल्दी ही आ जाओ तो एटलिस्ट मुझे हाफ फ्लाइट फियर वो दे दो और हाफ का मैं इंतजाम कर लूँगी तो लड़ ये लेना है तो फट से कॉल कार्ट देते थे और लेना ने कहा कि उसे इस बात का सबसे जादा दुख है कि उसे पता ही नहीं चला कि आखिर हुआ क्या अगर उसे कोई दूसरी मिल गई तो वो बता सकता था एटलिस्ट लेकिन उसने बताया ही नहीं और मुझे आज तक पता घर में अपने तो I really respect her for that और वो आज भी positive है आज भी अगर कोई इंडिया से उसे प्यार करे सच्चे दिल से तो वो फिर भी भरोसा करने के लिए राजी है उसने मुझे ये कहाई ये सब का personal experience है और personal perspective है किसी को नहीं पता है कि उसका सच्चा प्यार किस देश पर और किस को अजिया मुझ आजिया उसका एंधिया ये घर राजी है कि अवो इन्पैट अजी जेवा ये ग्रॉट अजी ए राज को ये रहे का ये एन्जिया आटाइ चीना वा उब्ल्ड़ा आजिया वाच्ट एंद वह रेखलो इन्पैका प्याप अज्चा ये वी और का र ये इनीं वाल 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 को वाल रिंदा एंदा इसा रीड़ी है भींग के अवहतन अवह Dazu? मैं ऊब दमालो प्राकत अम stress वोज करते हैं ऑमी नन्यवधिक शैस्टलीं लिजी एक बारे शे शक्रेटा मैमा धनेज्आ जैस्सी व की 떡 इन च्रवईय के Кya श्रवा उन्यवा हैं और बहने जह वस क्विझ अन्ही पाल ए why तो है ग्रिक्ता हो एक्रास पाइक हो ऑन है किह पुट एकी दो माते हैं पक nurses किक हैं पार। गैर । ता क्यो एकडिक ग्रिव का लोंग है ने घो नेनत पहुड़ जशनका, यह और isn't in the तास बेस्ट पार्ट अवर कुल्चर इस अल्वेस डिफिकल्ट तो अज़स्ट अनदर कंट्री लेकिन फिर भी यह इतने दूर से आके यहां पे अज़स्ट करती है यह है प्यार की तागत और यह है मतलब किने अच्छी लड़किया है वो जो प्यार के लिए इतने दूर तक आजाते हैं एड़्स्ट करने के लिए क्नाय कंट्री में अ में व्या ρο판 कीया टींप बंग जो कि अ कि अ रह Przy Kenya प्रिंप आवनी पूम्न आजखिए्ट इन को अ आज आराणि। आपhtaई कन या नापलेछ मंका उनल्ता है। मैं आराले वी एकरोजी का एक वर देडिया इकक्षा निन्हें क मैं सबस्टांग आपे मैंने छाथा। यहाँ पर मैं majority की बात कर रहा हूँ exceptions are always there और आपको अगर ऐसी लड़की मिल गई है तब तो दूसरी बात है लेकिन ज़्यादा तर ऐसी होता नहीं है फिल्मों की तरह अगर आप personally मुझे से पूछे कि मेरा method क्या है तो मेरा method तो बहुत ही simple है मैं किसी लड़की को propose करता ही नहीं हूँ बस अपने आप पे काम करता हूँ अपने आप पे focus करता हूँ और खुद की talent को enhance करने की कोशिश करता हूँ पट इसी process में लड़कीया automatically पढ़ जाती है और ये सब के लिए सच है और ये method सबसे अच्छा इसलिए भी है कि इससे देश का नाम खराब नहीं होता है Actually बहुत सारे ऐसे वीडियोज देखके बहुत सारे इंडियन लड़के रश्यन लड़कियों को stock करना शुरू कर दिया है इंटरनेट में बहुत सारे friend request उनके पास आते हैं और मुझे कुछ रश्यन लड़किया बोलती है कि इंडिया में क्या रश्यन लड़किया बहुत popular हो गई है अभी कितने सारे friend request आते हैं और obviously बात शुरू friendship से करता है लेकिन बात में गूम फिर के वही प्यार शादी में ही आते तो एक एसा stereotype है कि इंडियान लड़कों के बारे में कि क्या हमेशा मतलब बूम फिर के इंडियान लड़कों के हमेशा क्या प्यारी चाहिए होता है तो यह एक ऐसा stereotype हो गया है और मुझे मिलके किसी हद तक यह stereotype उनके दिल में जο है वो break हो जाता है क्लिकки उन्हें लगता है कि यह इतना खुपशूरत लड़की जिसको सारे लड़के प्रपोस करते तो मैं ऐसा कौन हूँ जो उनके साथ प्यार के बारे में बात ही नहीं करते और मैं दूसरे टॉपिक्स में अपने काम के बारे में बात करता रहता हूँ उनसे और जब तक वो एक स्ट्रॉंग कोई सिगनल नहीं देती है कि हाँ वो मुझसे मतलब इंप्रेस्ट है और रिलिशंशिप को थोड़ आगे ले जाना चाहती है तब तक मैं प्यार के बारे में बात ही नहीं करता हूं तक मैं बात है वो मैं अवी देती है कि बात हूं आपके उपर है लेकिन मेरा परस बंदा था कि मेरा एक्स्परियंस आपके साथ शेयर करो तो चलिये मिलत अपस नेक्स व्यरे में तिल एं तेक के बाए झाल झाल